हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R P public school Jogither Sibiganj Bareilly में। देखिए यहाँ पर जैसा कि यहाँ पर एक्सरसाइज चल रही है आपकी, जो है एक्सरसाइज 5.2, और 5.2 में अधिकतर प्रश्न कर, करा दिए हमने आपके लिए पिछली वीडियो में। अब इस जो इस वीडियो में है वो हम आपके लिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न शुरू कर रहे हैं। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के बाद एक्सरसाइज समाप्त हो जाएगी। तो हम बात करते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की पहले प्रश्न की, यानी नंबर इसका 18वां है, लेकिन ये जो है वो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न है। क्या प्रश्न है? लिखा है तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाज्य होंगी। तो मैं लिखूंगा तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं, कितनी संख्याएं सात से विभाज्य होंगी, सात से विभाज्य होंगी। ये आपको निकालना है कि ऐसी कितनी संख्याएं होंगी तीन अंकों की जो सात से विभाज्य हो जाए। तो यहां पर अगर सात से विभाज्य वाली संख्याओं को अगर करेंगे, तीन अंकों की कहां से शुरू हो जाएगी? सौ से। तो अगर सौ से शुरू हो जाएगी और उधर हो जाएगी एक हजार से कम नौ सौ निन्यानवे तक, भाई तीन अंकों की यहीं तक चलेगी, उसके बाद चार अंकों की हो जाएगी। तो इनके बीच में नंबर निकालना है हमें। तो एक सौ, सौ के बाद कौन सा ऐसा नंबर आएगा जो सात से विभाज्य होगा? तो वो आपके लिए यहां पर नंबर आ जाएगा एक सौ पांच, पहला नंबर होगा जो सात से विभाज्य होगा। उसके बाद यहां पर आ जाएगा एक सौ बारह, जो दूसरा नंबर होगा सात से विभाज्य होगा। और इधर नौ सौ निन्यानवे से पहले जो नंबर होगा वो होगा नौ सौ चौरानवे नंबर होगा, जो कि सात से विभाज्य होगा। यानी इसका मतलब हुआ कि यहां पर सीरीज हो जाएगी एक सौ पांच, एक सौ बारह, डॉट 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 नाइन नाइन फोर, ये हो जाएगा। अगर ये हो गया आपके लिए तो सिंपली क्या करना पड़ेगा, हमें एक ए पद मिल चुका है एक सौ पांच, और डी का मान निकालेंगे तो हो जाएगा T two minus T one. T two का मान है एक सौ बारह, एक सौ बारह माइनस एक सौ पांच, यानी कितना बचेगा तो सात। डी का मान सात आ गया। तो इस हिसाब से यहां पर हमें संख्याएं निकालनी है, तो फार्मूला इसका अंतिम जो पद है वो L बराबर है नौ सौ चौरानवे, ये इसका अंतिम पद है। तो हम इसका सूत्र लगा लेते हैं, L बराबर होता है A plus N minus one into D. L का मान है नौ सौ चौरानवे बराबर में A का मान है एक सौ पांच plus N minus one into D का मान है सात।
तो नौ सौ चौरानवे माइनस का एक सौ पांच बराबर में n minus one into seven ये आ गया। तो यहां पर घटा देंगे नौ सौ चौरानवे से एक सौ पांच, तो यहां पर हो जाएगा चौदह में से पांच गया नौ और यहां पर बचा आठ, और इस हिसाब से यहां पर नौ में से एक गया आठ, आठ सौ नवासी ये बचा। बराबर में यहां पर सात की गुणा हो जाएगी सात एन, सात एक कम सात माइनस का, तो ये हो जाएगा आठ सौ नवासी और यहां पर आपके लिए सात इधर आ जाएगा बराबर में सात एन, तो ये जोड़ लेंगे, आठ सौ नवासी में सात जोड़ लेंगे प्लस सात, तो नौ सात सोलह का छह हासिल लगा एक आठ और एक नौ और आठ, आठ सौ छियानवे आ गया, बराबर में हो जाएगा सात एन, तो एन बराबर हो जाएगा आठ सौ छियानवे और बटे में सात, सात एक कम सात और सात दूनी चौदह और यहाँ पर पांच हो जाएगा सात अटे छप्पन, यानी एन बराबर आ गया एक सौ अट्ठाईस। तो इसका मतलब हुआ इसमें जो कुल पद होंगे वो एक सौ अट्ठाईस होंगे। और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पर एन बराबर एक सौ अट्ठाईस पद आ जाएंगे, यानी सीरीज के अंदर जो है एक सौ अट्ठाईस पद होंगे। ठीक है, अब बात करते हैं इसके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न उन्नीसवां प्रश्न है, देखिए एनसीईआरटी का प्रश्न है। क्या प्रश्न है हम आपके लिए कराते हैं इसको, देखिए ध्यान से देखिए। लिखा है यदि एक समांतर श्रेणी का चौबीसवां पद दसवें पद के दोगुने के बराबर हो, यानी इसका चौबीसवां पद यानी टी ट्वेंटी फोर, चौबीसवां पद इसके दसवें पद के दो गुने के बराबर हो, यानी दो गुना कर दो दसवें पद का, तो आपसे कह रहे हैं सिद्ध कीजिए कि बहत्तरवां पद चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर होगा। बहत्तरवां पद चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर होगा, इस बात को आपको प्रूफ करना है। तो हम यहां पर इसको जरा सॉल्व करते हैं। टी ट्वेंटी फोर लिखा हुआ है तो टी ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं हम ए प्लस ट्वेंटी थ्री डी बराबर टी टेन को लिख सकते हैं ए प्लस नाइन डी गुणे दो, तो ये हो जाएगा ए प्लस ट्वेंटी थ्री डी बराबर ए प्लस, और यहां पर देख सकते हैं आप ए प्लस नाइन डी लिखा हुआ है और इसका गुणा है दो, क्योंकि इसका गुणा है और ए प्लस नाइन डी लिखा हुआ है, दो से गुणा कराओ दो ए हो जाएगा और दो नम्मा अठारह डी, ये हो गया। अब आप इसको ले आओ ए और दो ए को इधर ले आओ, माइनस का दो ए हो जाएगा प्लस का ट्वेंटी थ्री डी, अट्ठारह डी को इधर ले आओ माइनस का अट्ठारह डी हो जाएगा और बराबर में हो जाएगा जीरो। तो यहां पर देखिए ए और टू ए में से माइनस ए बचा और यहां पर बचा आपके लिए अट्ठारह और पांच तेईस यानी प्लस का पांच डी बराबर में जीरो, ये आ गया। इसका मतलब हुआ माइनस ए बराबर हो गया पांच डी माइनस का और माइनस क्या हो गया पांच डी, और इस हिसाब से ए से ए बराबर हो गया पांच डी। ए का मान आ गया यहां पर पांच डी, ठीक है, ए का मान क्या आ गया पांच डी। अब आपसे यह बोला गया कि बहत्तरवां पद चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर होगा, इस बात को आपको सिद्ध करना है। तो बहत्तरवां पद देखिए, पहले हम लिखा लेते हैं यहाँ पर बहत्तरवां पद चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर है, चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर है, यानी एक जैसा इनका आना चाहिए। अगर ए बराबर फाइव डी आए तो इसको भी ए बराबर फाइव डी होना चाहिए। तो हम इसको निकाल के दिखाते हैं। देखिए बहत्तरवां पद को लिखेंगे A plus seventy one D equal to thirty four के लिए लिखेंगे हम A plus thirty three D और गुणे में है दो, तो ये जाएगा A plus seventy one D बराबर में two A plus two three six, two three sixty six D, तो A minus twenty two A इधर आ जाएगा, प्लस का सेवेंटी वन डी माइनस का छियासठ इधर आ जाएगा डी और बराबर में जीरो। तो यहाँ पर दो ए में से एक चला गया ए, तो माइनस का ए बचा और प्लस का यहाँ पर देखिए कितना आएगा यहाँ पर, तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं यहाँ पर पांच ही आएगा, तो यानी पांच डी आ गया बराबर में जीरो। तो माइनस ए बराबर माइनस का पांच डी, माइनस से माइनस कैंसिल, ए बराबर हो गया आपके लिए पांच डी। इसका मतलब हुआ कि ए बराबर पांच डी यहां भी है और ए बराबर पांच डी यहां भी है, इसका मतलब सिचुएशन सेम लग रही है। तो इसका मतलब यहां पर जो पद की बात की जा रही है कि चौबीसवां पद दसवें पद के दो गुने के बराबर होगा, इसी तरीके से बहत्तरवां पद जो होगा वो चौंतीसवें पद के दो गुने के बराबर होगा। ये बात प्रूफ हो गई, सिद्ध हो गई। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर ये हमारे लिए प्रूफ हो चुका है। और इस तरीके से अब हम बढ़ते हैं बीसवें क्वेश्चन की ओर, और बीसवां क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखिए इधर देखिए ध्यान से, बीसवां प्रश्न लिखा है किसी समांतर श्रेणी के चौथे तथा आठवें पदों का योग चौबीस है। चौथे पद का योग प्लस आठवें पद का योग यानी टी एट बराबर में इसका पदों का योग चौबीस है, और छठे तथा दसवें पदों का योग चौवालीस है। छठे पद का और दसवें पद का जो योग है चौवालीस है, और हमें निकालना है इस समांतर श्रेणी के तीन पद। तो तीन पद निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसे सॉल्व करके ए और डी निकालेंगे। तो भाई मेरे टी फोर को लिख सकते हैं A plus three D plus T eight को लिख सकते हैं ए प्लस सेवन डी बराबर में ट्वेंटी फोर। टी सिक्स को लिख सकते हैं A plus five D plus T ten को लिख सकते हैं A plus nine D equal to forty four. तो ए और ए मिलकर दो ए हो गया, प्लस सात और तीन मिलकर के दस डी हो गया, बराबर में चौबीस, समीकरण नंबर एक। ऐसे ही ए और ए मिलकर के दो ए हो गया, और फाइव डी और नौ मिलकर के चौदह डी हो गया, और बराबर में हो गया चौवालीस। क्वेश्चन नंबर टू, इन दोनों क्वेश्चनों को घटा देंगे।
प्लस माइनस एक जैसे हैं, कट जाएंगे, चौदह डी में से दस डी चला जाएगा तो चार डी बराबर में माइनस का चौवालीस में से ये चौबीस चला जाएगा तो ये बचेगा जीरो, चार में से दो गया दो, बीस, तो यहां पर हो जाएगा बीस, माइनस से minus cancel, four D equal to आ गया ट्वेंटी, तो डी इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन फोर, फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी डी का मान आ गया पांच। अगर ये डी का मान पांच आ गया तो हम ए का मान भी निकाल सकते हैं समीकरण एक से, तो ए का मान निकाल ले रहे हैं समीकरण एक से, तो यहां पर देखिए लिखा है टू ए प्लस दस डी, डी का मान है पांच और बराबर में चौबीस, तो लिखेंगे दो ए प्लस दस पचे पचास बराबर चौबीस, तो दो ए बराबर हो जाएगा चौबीस माइनस पचास, तो दो ए बराबर हो जाएगा पचास में से यहाँ चौबीस घटा देंगे तो दस में से चार गया छः और चार में से दो गया दो, छब्बीस, तो यहाँ हो जाएगा छब्बीस माइनस का छब्बीस, तो ए बराबर हो जाएगा माइनस का छब्बीस बटे में दो, दो से काट देंगे दो एक कम दो और दो तीन छह, यानी ए बराबर माइनस का तेरह। अगर ये ए बराबर माइनस का तेरह आ गया है और डी बराबर पांच आ गया है तो अब आपके लिए पद निकालने हैं तीन पद, तो तीन पद हम निकालेंगे यहाँ पर। देखिए ध्यान से तीन पद निकालेंगे, इधर आ जाइए ध्यान से, तीन तीसरे पद हम आपके लिए निकाल के दिखाते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम आपके लिए तीसरा पद निकाल रहे हैं, तो कैसे निकालेंगे देखिए ध्यान से, यानी दूसरा पद टी टू, तो हम लिखेंगे A plus one D, A plus one D, और ए का मान है हमारा माइनस तेरह आया हुआ है, प्लस वन इंटू डी का मान आया हुआ है, हमारे पास डी का मान है जो है पांच है, निकाल के अभी दिखाया हमने आपके लिए पांच है, तो माइनस का तेरह प्लस पांच एक कम पांच, यानी हो गया माइनस का आ, आठ, ये आ गया। इसी तरीके से तीसरा पद निकालेंगे टी थ्री, तो हो जाएगा A plus two into D, A का मान है हमारे पास तेरह प्लस टू इंटू डी का मान है हमारे पास पांच, तो माइनस का तेरह प्लस पांच दूनी दस, यानी आ गया माइनस का तीन। अगर इसका चौथा पद निकालेंगे तो हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, और ए का मान है माइनस का तेरह प्लस थ्री इंटू डी का मान है पांच, तो हो जाएगा माइनस का तेरह प्लस पांच तीन पंद्रह, पंद्रह में से तेरह गया, बचा हमारे पास दो प्लस का। तो इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं आप, हमने तीनों टर्म आपके लिए निकाल करके दिखा दी और ये हमारा प्रश्न जो है वो बीसवां प्रश्न कंप्लीट हुआ है। अब आपके लिए केवल दो प्रश्न बचे हैं और उनको भी यहाँ पर करा देते हैं। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आपके लिए हम इक्कीसवां प्रश्न करा रहे हैं और इक्कीसवां प्रश्न क्या है देखिए ध्यान से लिखा है, यदि एक समांतर श्रेणी का पीवा पद क्यू है, यानी पीवा पद क्यू है, इस बात को ऐसे लिखेंगे, ऐसे ही कह रहे हैं क्यूवा पद पी है तो क्यूवा पद जो है वो पी है। आपसे पूछा गया है तो सिद्ध करिए कि एनवे पद का मान, एनवे पद का मान एनवे पद का मान जो है वो p plus Q minus N होगा, एनवे पद का मान, ये आपको प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए, टी पी को लिखेंगे हम a plus P minus one into D equal to Q. इसको जरा सॉल्व करेंगे, a plus P D minus का D equal to Q, equation number one. अब इसी तरीके से टी क्यू बराबर पी को लिखेंगे a plus Q minus one into D equal to P, तो ये हो जाएगा a plus Q D minus D equal to, यहां पर पी चल रहा है तो पी लिख देंगे, इक्वेशन नंबर टू। इन दोनों समीकरणों को घटा लेंगे, तो घटाएंगे तो देखिए कैसे लिखेंगे, a plus P D minus D, और ये माइनस कर रहे हैं तो इसके चिन्ह बदल जाएंगे, हम यहाँ पर सब चिन्ह बदल जाएंगे, चिन्ह बदलेंगे भाई, माइनस का ए हो जाएगा, माइनस का क्यू डी हो जाएगा और प्लस का डी हो जाएगा, प्लस का डी हो जाएगा। और इसी हिसाब से ये जो पी लिखा हुआ है यहाँ पर, ये हमारे पास कितना है, क्यू है यहाँ का और ये है पी यहाँ का, तो बराबर में हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं क्यू माइनस पी, ये हो जाएगा क्यू माइनस पी, क्योंकि ये हमने इधर इधर का घटा लिया, इधर इधर का घटा लिया है, क्यू माइनस पी हो गया। अब क्या करेंगे यहाँ पर सिंपली ए से ए कैंसिल हो जाएगा और अब जो है डी से डी भी यहाँ कैंसिल हो जाएगा, बचेगा पी डी और आपके लिए बचेगा क्यू डी बराबर में क्यू माइनस पी, ये बचा। तो इस हिसाब से हम यहाँ पर डी कॉमन ले लेते हैं भाई, मेरे डी कॉमन ले लिया, बचेगा पी माइनस क्यू और बराबर में क्यू माइनस पी। तो यहाँ पर आप देखिए डी बराबर आ जाएगा क्यू माइनस पी और बटे में पी माइनस क्यू। अब यहाँ पर ब्रैकेट अलग अलग लग रहे हैं तो हम इन्हें सेम बना लेते हैं, तो डी बराबर हो जाएगा माइनस का लगे ले लेंगे कॉमन माइनस का तो हो जाएगा पी माइनस क्यू, तो पी माइनस क्यू और बटे में पी माइनस क्यू ये हो जाएगा, इस तरीके से ये कैंसिल हो जाएगा, यानी डी का मान आ गया माइनस का वन। और ये जो डी का मान माइनस का वन आ गया है, इस हिसाब से हमें ए का मान भी निकाल लेना चाहिए। तो डी का मान हम यहाँ पर रख देते हैं। अब हम ए का मान निकाल लेंगे समीकरण नंबर एक से। तो समीकरण एक से, समीकरण एक से यहां पर लिखा है a plus P into D, D का मान है माइनस का वन और माइनस का वन माइनस डी है तो माइनस माइनस लिखेंगे माइनस वन और बराबर में क्यू। तो इस हिसाब से आ जाएगा ए प्लस माइनस का पी हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस का वन बराबर में क्यू हो जाएगा। तो इस हिसाब से ए का मान निकालेंगे तो ए बराबर हो जाएगा क्यू, पी हो जाएगा उधर जाके प्लस का और माइनस का वन, क्यू बराबर ये ए बराबर आ गया। अब हम कह रहे हैं कि यहां पर जो है एनवे पद का मान इतना होगा, तो हम एनवे पद का मान लिखकर देख लेते हैं। तो लिखेंगे एनवा पद, एन वा पद यानी टी एन बराबर होता है a plus n minus one into d. तो ए का मान हमारे पास ये आ गया है q plus p minus one और plus n minus one into d, n minus one into d, d का मान हमारे पास है यहाँ पर, डी का मान है माइनस का वन, तो ये हो जाएगा q plus p minus one plus minus one की गुणा माइनस एन से होगी, तो यहाँ पर माइनस का ये हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा यहाँ पर और माइनस का एन हो जाएगा, माइनस का एन और प्लस का वन ये हो जाएगा। तो देखिए आप यहाँ पर वन से वन तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा q plus p minus n। देखिए इसका एनवा पद आ गया आपके लिए, जो प्रूफ करना था कि q plus p minus n जो होगा वो एनवा पद हो जाएगा। अब तो इस तरीके से यहाँ पर हमारा प्रूफ हो चुका है कि जो है इसका एनवा पद जो होगा वो p plus q और माइनस का n होगा, ये आ गया। देखिए स्टूडेंट यहाँ पर बाईसवां जो प्रश्न है उसमें बोला गया है कि दसवां पद बावन है और सोलहवां पद बयासी है और आपके लिए यहाँ पर बत्तीसवां पद निकालना है। तो हम यहाँ पर दसवें पद को लिख सकते हैं a plus nine d equal to fifty two और सोलह को लिख सकते हैं ए प्लस पंद्रह डी बराबर में बयासी। तो इन दोनों को घटा देंगे तो ए से ए कट जाएगा पंद्रह डी और यहाँ पर नौ डी है माइनस का आ जाएगा छह डी बराबर बयासी में से ये बावन घट जाएगा तो दो में से दो गया जीरो, आठ में से पांच गया तीन और वो भी आपके लिए माइनस का आ जाएगा तीस। तो माइनस का six d equal to minus का थर्टी, माइनस से माइनस कैंसिल, सिक्स डी बराबर थर्टी हो गया और डी बराबर हो गया तीस बटा छः, छः से कट गया पांच बार में, डी बराबर आ गया पांच। अब ये जो डी का मान पांच आ गया है, इसी तरीके से ए का मान भी निकाल लेंगे इस समीकरण एक से। तो ए प्लस नाइन डी बराबर में फिफ्टी टू, डी का मान डाल देते हैं पांच बराबर में फिफ्टी टू, तो ए प्लस नौ पचे पैंतालीस बराबर फिफ्टी टू, तो ए बराबर आ जाएगा बावन माइनस पैंतालीस, तो ए बराबर हो जाएगा बावन माइनस पैंतालीस घट जाएगा, तो बारह में से पांच गया सात बचा और यहीं पर सात ही बचेगा, ए का मान आ गया सात। अब ए का मान जब सात आ गया तो इसी तरह से बत्तीसवां पद निकाल लेते हैं, यानी T thirty two, A plus thirty one D हो जाएगा, ए का मान है सात plus thirty one into D का मान है पांच, तो सात प्लस पांच एक कम पांच, पांच तीन पंद्रह, तो हो जाएगा एक सौ पचपन प्लस सात, सात पाँच बारह का दो, हासिल लगा एक पाँच और एक छह और एक एक सौ बासठ, यानी इसका बत्तीसवां पद जो होगा वो एक सौ बासठ हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए पूरी एक्सरसाइज जो है इस वीडियो में मैंने खत्म कर दी, समाप्त कर दी, और जितने भी प्रश्न थे विस्तृत उत्तरीय के हमने आपके लिए करा दिए। वेरी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए वीडियो प्रूफ है, बिल्कुल सिद्ध है कि आपके लिए जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न इस वीडियो में हुए हैं। आप लगातार इनको देखते रहिए और इसी तरीके से आपको पूरी समांतर श्रेणी पढ़ने को मिलेगी धीरे धीरे, और आप घर पे रिवीजन करते रहिए, बेहतरीन तरीके से मैथ को सीखते रहिए। Thank you for watching this video.